भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने संगठनात्मक नियुक्ति पर बड़ा फैसला लिया है। पार्टी के महासचिव अरुण सिंह ने बताया कि राज्यसभा सांसद मदन राठौर को राजस्थान का प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, जबकि बिहार में सम्राट चौधरी की जगह दिलीप जायसवाल बीजेपी के मुखिया होंगे। दोनों पदाधिकारियों की नियुक्ति तत्काल प्रभाव से लागू है। इस संबंध में सभी राष्ट्रीय पदाधिकारियों को, प्रदेश प्रभारियों को, महामंत्रियों के साथ साथ संगठन के राष्ट्रीय महामंत्रियों को भी सूचित किया गया है। आइए जरा सबसे पहले आपको बताते हैं कि बिहार में दिलीप जायसवाल को ही ज़िम्मेदारी क्यों मिली, सम्राट चौधरी की जगह उन्हें क्यों दी गई। बिहार में विधान परिषद सदस्य और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार में दिलीप जायसवाल सम्राट चौधरी की जगह ले रहे हैं। सम्राट चौधरी की बात करें तो पिछले साल मार्च से ही वो बीजेपी की बिहार इकाई का नेतृत्व कर रहे थे। अब करीब तेरह महीने बाद बिहार को नया पार्टी प्रमुख मिला है। बदलते राजनीतिक समीकरणों को देखते हुए यह नियुक्ति बेहद अहम है, क्योंकि बिहार में अगले साल अक्टूबर नवंबर के आसपास चुनाव होने हैं। ऐसे में जायसवाल के कंधों पर संगठन और पार्टी की ज़िम्मेदारी जमीनी कार्यकर्ताओं को एकजुट करते हुए उनके भीतर ऊर्जा और संचार करने के साथ पूरी तरह से उन्हें निभानी होगी। मदन राठौर को राजस्थान का प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया गया, उसके पीछे क्या वजह थी? देखिए, दो बड़े राज्यों में यह बड़ा उलटफेर बताता है कि निश्चित तौर पर अभी भी संगठन में बदलाव देखने मिलेंगे। मदन राठौर की बात करें तो राजस्थान विधानसभा में पांच साल तक डिप्टी चीफ विप के पद पदभार वो संभाल चुके हैं। सांसद बनने से पहले मदन राठौर सुमेर नगर विधानसभा का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। इसके अलावा वो संगठन में कई अन्य अहम पदों पर भी काम कर चुके हैं। राठौर CP Joshi का स्थान लेंगे। इसके अलावा अगर देखिए तो बीजेपी ने राधा मोहन दास को भी राजस्थान का प्रभारी नियुक्त किया है। चंद महीने पहले राजस्थान में मुख्यमंत्री बने bhajan lal sharma ने राठौर को नई ज़िम्मेदारी मिलने पर शुभकामनाएँ भी दी हैं। उन्होंने विश्वास प्रकट किया है कि राठौर के नेतृत्व में बीजेपी राजस्थान में कामयाबी के नए मानक स्थापित करेगी। आपको बताते हैं कि किन छह राज्यों के प्रभारी बदले गए हैं और क्यों ये कहा जा रहा है कि लोकसभा चुनाव के बाद अब परफॉर्मेंस बेस्ड ही काम आगे बढ़ेगा पार्टी के भीतर, ये बीजेपी ने तय कर लिया है। बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव अरुण सिंह की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार पार्टी ने कई राज्यों में अपने प्रभारी बदले। हरीश द्विवेदी को असम, अतुल गर्ग को चंडीगढ़, अरविंद मेनन को लक्षद्वीप का प्रभार सौंपा गया है। JP Nadda ने अरविंद मेनन को तमिलनाडु का भी प्रभार दिया है। इसके अलावा राजदीप रॉय को पार्टी की त्रिपुरा इकाई का प्रभारी बनाया गया है। पार्टी अध्यक्ष ने श्रीमती विजया रहाटकर को भी राजस्थान और सुधारक रेड्डी को तमिलनाडु का सह प्रभारी नियुक्त किया है। ये सभी नियुक्तियाँ तत्काल प्रभाव से लागू हो चुकी हैं। इसलिए भी कहा जा रहा है कि बिल्कुल अब जिस तरह की तैयारी बीजेपी दिखा रही है, बाय इलेक्शंस के पहले किसी भी राज्य में किसी भी राज्य के घटनाक्रम को हल्के में अब पार्टी नहीं ले सकती। शायद इसलिए यूपी पर अब शीर्ष नेतृत्व ने इतनी नजर बनाई हुई है। बहरहाल बीजेपी को लेकर एक और चर्चा खूब है कि बीजेपी का नया अध्यक्ष भी अब बदलेगा, क्योंकि JP Nadda का भी कार्यकाल खत्म हो चुका है। इन पदाधिकारियों की नियुक्ति के साथ ही नजरें अब सबकी टिक गई हैं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन होगा। सूत्र कह रहे हैं कि बीजेपी को जल्द कार्यकारी अध्यक्ष भी मिल जाएगा, इसकी घोषणा हो सकता हो 31 जुलाई को केरल में हो रही संघ बीजेपी के समन्वय बैठक में ही हो जाए। आपको बता दें, दो महीने बाद हरियाणा का, उसके बाद महाराष्ट्र का और झारखंड का विधानसभा चुनाव इस साल होना है और नए अध्यक्ष का चुनाव दिसंबर में संभावित है। ऐसे में नए अध्यक्ष के चुनाव तक कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त करने का फैसला भी किया गया है। सूत्र ये कह रहे हैं कि बुधवार को इसी विषय पर पीएम मोदी की पार्टी के अध्यक्ष JP Nadda और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से मुलाकात हुई है। गृह मंत्री अमित शाह भी थे, संगठन के महासचिव बी एल संतोष भी थे और ये इंपॉर्टेंट बैठक यहाँ हुई है। और इसी बैठक में तय किया गया है कि वर्तमान अध्यक्ष के पास दो मंत्रालयों के साथ राज्यसभा में नेता सदन की भी जिम्मेदारी है। ऐसे में संगठन के कामकाज में बाधा नहीं आने के लिए कार्यकारी अध्यक्ष की नियुक्ति कर दी जाए। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda के केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री बनने के बाद से ही इस बात की अटकलें तेज हो गई थी कि बीजेपी में राष्ट्रीय अध्यक्ष अगला कौन होगा। पार्टी के सभी बड़े नेताओं के मंत्रिमंडल में शामिल होने के बाद ये कयास लगाना मुश्किल हो रहा था कि पार्टी किसे अगला अध्यक्ष बनाएगी। वर्तमान समीकरणों को ध्यान में रखते हुए पार्टी किसी दलित, महिला या ठाकुर समुदाय के नेताओं को अपना अध्यक्ष बना सकती है, ऐसी भी चर्चा थी। आपको बता दें कि इस साल जनवरी में अध्यक्ष के रूप में उनका कार्यकाल यानी JP Nadda का कार्यकाल खत्म हो चुका है, लेकिन चूंकि लोकसभा चुनाव थे इसलिए उनके कार्यकाल को छह महीने का विस्तार दिया गया। अब चूंकि प्रदेश स्तर पर कई जगहों पर बड़े संगठनात्मक बदलाव देखने मिले हैं, इसलिए सबकी निगाहें अब इस बात पर टिकी हैं कि बीजेपी का राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन होने वाला है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।